Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. Lecture number three super fast study का शुरू कर रहे हैं और topic कंटिन्यू करेंगे। हमारे पास है चुंबकत्व एवं चुंबकीय पदार्थ। तो कल की क्लास में हम लोगों ने बता दिया था कि किसी स्थान पर परिणामी चुंबकीय क्षेत्र के दो घटक बनते हैं, एक होता है क्षैतिज घटक और एक होता है ऊर्ध्वाधर घटक, ठीक है ना।
Urdu.
और जो परिणामी चुंबकीय क्षेत्र है, परिणामी चुंबकीय क्षेत्र के साथ में क्षैतिज घटक जो कोण बनाता है, है ना, क्षैतिज घटक जो कोण बनाता है उसे हम क्या बोलते हैं, नति कोण, नमन कोण भी बोलते हैं। देखिए जैसे मान लीजिए कि ये किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र है, ये परिणामी चुंबकीय क्षेत्र है बी, ओके।
Yes
इसके दो घटक हुआ करते हैं, एक हॉरिजॉन्टल घटक जिसको बी क्षैतिज बोलते हैं और इसे क्या बोलते हैं, बी वर्टिकल, ठीक है ना।
yes sir.
कल आपको मैंने पृथ्वी बना करके दिखाई थी कि इस मोमेंट पर जो होता है, जो बल रेखाएं होती हैं वो इस तरीके से आकर के यहाँ पर घुसती हैं। बोलिए ये सोनू।
Yes sir.
अब देखिए ये जो है पृथ्वी का नॉर्थ और साउथ पोल है, ठीक है ना।
Hmm.
तो यहाँ पर क्या समझ में आ रहा है, यहाँ पर ये समझ में आ रहा है कि ये बिल्कुल पृथ्वी से कितने डिग्री का एंगल बना रही है, 90 डिग्री का।
Yeah.
कितने डिग्री का, 90 डिग्री का।
Nine.
तो सत यहाँ पर ये जो है 90 डिग्री का एंगल बना रही है, मतलब क्षैतिज पार्ट इसका बिल्कुल कितना हो गया, जीरो हो गया। क्यों? क्योंकि ये घटक जो है सिमटते सिमटते इधर जाएगा, इधर जाएगा, इधर जाएगा, इधर जाएगा और ये कितना हो जाएगा, 90।
Nine.
तो थीटा डिग्री इक्वल टू कितना हो गया, 90 डिग्री। मतलब यदि ये कहा जाए कि ध्रुवों पर नमन कोण कितना होता है, तो ध्रुवों पर नमन कोण का मान कितने डिग्री होता है, 90 डिग्री, ठीक ना।
Nine.
परंतु यदि आप इस पॉइंट पे यदि लेंगे, ये ये क्या होता है अपना, ये होता है इक्वेटर। क्या होता है ये इक्वेटर, जिसको बोलते हैं विषुवत रेखा।
Equator.
इसको क्या बोलते हैं हम, विषुवत रेखा।
विषुवत रेखा।
तो इस विषुवत रेखा पर जो थीटा होगा वो कितने डिग्री होगा, जीरो डिग्री, क्योंकि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा, केवल क्षैतिज घटक होगा, इसका वर्टिकल घटक नहीं होगा, इसलिए यहाँ पे थीटा कितने डिग्री हो जाएगा, जीरो डिग्री, ठीक है ना।
Yes. Zero.
तो देखते हैं क्या लिखा हुआ है। किसी स्थान पर पृथ्वी का परिणामी चुंबकीय क्षेत्र क्षैतिज से जो कोण बनाता है उसे उस स्थान का नमन कोण या नति कोण कहते हैं। चुंबकीय निरक्ष, देखो निरक्ष का मतलब क्या होता है, ये जो मैंने अभी बताया आपको, ये निरक्ष था, ये ये अक्ष है, ये क्या है बेटा, अक्ष है, और अक्ष के लंबवत क्या होता है, निरक्ष होता है।
Yes. अक्ष। निरक्ष।
तो चुंबकीय निरक्ष पर, है ना, ये थीटा का मान कितने डिग्री होगा, जीरो डिग्री।
Yes sir. Zero.
तो लिखा हुआ है कि चुंबकीय निरक्ष पर नमन कोण का मान जीरो डिग्री होता तथा ध्रुव पर सर्वाधिक 90 डिग्री होता है। इसका मापन नति मापी की सहायता से, नति मापी एक यंत्र होता है, उससे आप ज्ञात करते थे। खैर अभी की कोई काम नहीं है उसका। चलिए आइए देखते हैं अगला पॉइंट। अब बी एच और बी ई बी एच, जिसको मैं अभी बी ई बी एच है ना, यहाँ पे H E sorry B E और एच ई, देखो कुल जो तीव्रता है, कुल जो तीव्रता है अर्थ की वो है बी अर्थ। क्या है वो बेटा, बी अर्थ है। अब इसके दो घटक तोड़ लिए हैं, इसका दो घटक तोड़ लिया है। एक घटक आपके कह रहा है कि यदि पृथ्वी की परिणामी चुंबकीय क्षेत्र कितना है, बीई है। इसका जो क्षैतिज घटक है बेटा कितना नाम दे दिया इसका, H E, H for horizontal, H for E for earth, E for earth.
Yes horizontal. I
और ऊर्ध्वाधर घटक, ऊर्ध्वाधर घटक का नाम बेटा दे दिया है जेड ई।
nine
क्या नाम दे दिया है?
Z E
जेड ई। समझ गए ना। अच्छा, अब नमन कोण ये आई ले रहा है, अपन थीटा लेते थे, क्या लेते थे? थीटा। चलो कोई बात नहीं, अब ये आई ले रहा है तो मैं भी यहाँ पे नमन कोण क्या ले लेता हूँ, आई ले लेता हूँ, और इसके हिसाब से मैं फार्मूला डेवलप करता हूँ। तो ये कोण मैंने कितना ले लिया, आई।
I
अब आप सब पढ़ के आए हो कि जो हॉरिजॉन्टल घटक होता है, एच ई होता है, वो इसका कॉस कंपोनेंट होता है जो चिपकता है, बोलो यहाँ है ना।
yes
तो मैं क्या लिखूंगा कि एच ई बराबर हॉरिजॉन्टल बराबर बी ई का कॉस थीटा। तो थीटा क्या है यहाँ पे, आई है ना।
I
इसी तरीके से जो वर्टिकल कंपोनेंट होता है बेटा वो क्या होता है, साइन होता है।
sine yes
तो जेड ई बराबर बी ई का कौन सा कंपोनेंट, साइन कंपोनेंट।
sine yes
बोलिए ऐसा नो। अब एक काम करिए, दोनों को वर्ग करके जोड़ दीजिए, दोनों को वर्ग करके जोड़ दीजिए, तो क्या हो जाएगा, एच ई का स्क्वायर प्लस जेड ई का स्क्वायर बराबर, ध्यान से देखिए B E cos square I और B E sine square I, sorry B E square cos square I, B E square sine square I.
yes sir B
अगर मैं बी ई स्क्वायर कॉमन ले लूँ तो sine square I cos square I कितना बन जाएगा, तो पलट करके इसको लिखूंगा तो ये क्या बनेगा, B E square equal to H I का स्क्वायर प्लस जेड ई का स्क्वायर।
one square
तो भैया क्या बनेगा फॉर्मूला आपके पास, आपके पास बनेगा B E equal to under root H I plus, हाँ बेटा H E plus Z E.
E sir H E yes
Clear हुआ? मतलब जो परिणामी चुंबकीय क्षेत्र होता है वो इन दोनों का परिमाण होता है। क्या होता है?
उनके ऊपर स्क्वायर
परिमाण, हाँ स्क्वायर भी होगा, इन दोनों का परिमाण होता है, समझ गए ना। तो जो ये क्या है, परिणामी, क्या है ये, और ये जो कुल आ रहा है ये क्या है, परिमाण, क्या आ रहा है, परि, परिमाण।
परिणामी परिमाण परिमाण
तो परिणामी चुंबकीय क्षेत्र जो होगा वो क्षैतिज घटक का और वर्टिकल घटक का क्या होगा, परिमाण होगा। समझ में आ गया ना, रिजल्टेंट होगा।
हम्म
अब बात कर लेते हैं टेन आई की। तो सो सिंपल बेटा, ऊपर वाला जो है कॉस है, नीचे वाला साइन है, तो साइन में से कॉस को डिवाइड कर दोगे तो टेन आ जाएगा, आएगा कि नहीं आएगा?
yes sir
तो चलो मैं ऊपर वाला पहले लिखता हूँ, जेड ई बराबर कितना है, बी ई साइन आई है कि नहीं है, और यहाँ से नीचे वाला एच ई हॉरिजॉन्टल वाला कितना है, बी अर्थ, और बोलो क्या कितना, कॉस आई, दोनों को डिवाइड कर दिया, क्लियर हुआ, बी से B cancel, sine upon cos कितना होता है टेन, तो टेन आई बराबर Z E upon B E.
yes sir I can ten I
बोलो डन।
yes sir
तो ये हो गया टेन। तो ये क्वेश्चन आता है निकालने के, क्या बेटा, बेटा गलत लिखा, उसको एच ई कर लो, वेरी गुड।
sir B E Z E upon B E
एच ई। कितना होगा?
H
एच ई। समझ गए ना?
Yes sir.
हाँ, तो इस तरीके से ही अपन जो है इसका घटक निकाल सकते हैं, नमन कोण निकाल सकते हैं, परिणामी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकाल सकते हैं। कभी-कभी इससे क्वेश्चन आ जाता है, कभी-कभी इससे क्वेश्चन आ जाता है। बट MP BOARD के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो आगे आने वाले टॉपिक में लौह चुंबकीय अनुचुंबकीय पदार्थों का वर्गीकरण बहुत ज़्यादा आता है, चुंबकीय आघूर्ण की परिभाषा आती है, चुंबकीय आघूर्ण की परिभाषा।
Yes sir. परिभाषा।
और बल युग्म बहुत निकालने को आता है। मान के चलिए बल युग्म तो आपको पेपर में रखा रहेगा, बल युग्म का आघूर्ण टाउ इक्वल टू होता है एम बी साइन थीटा, बिल्कुल वही का वही जो आपके पास में आएगा। आइए अब बात करते हैं बच्चों पदार्थों का वर्गीकरण। तो भैया अपने पास में दुनिया के जो पदार्थ हैं, जब उनको चुंबक के सामने लाओगे तो चुंबक के प्रति वो व्यवहार प्रदर्शित करेंगे, इसलिए चुंबक की दुनिया में उनका नाम हो जाता है चुंबकीय पदार्थ।
Yes sir.
क्या नाम हो जाता है?
चुंबकीय पदार्थ।
चुंबकीय पदार्थ। समझ गए ना? आप अपनी घड़ी को भी चुंबक के सामने ले जाएंगे, फिर वो घड़ी घड़ी नहीं है, फिर वो क्या है? चुंबकीय पदार्थ है।
पदार्थ।
चुंबकीय पदार्थ।
पदार्थ।
तो पदार्थों को उनके चुंबकीय व्यवहार के आधार पर तीन प्रकार में वर्गीकरण किया गया है।
हम्म।
जैसे अणुओं की दूरी के आधार पर तीन प्रकार में, ठोस, द्रव, गैस।
Yes sir.
ऐसे ही भैया चुंबकीय पदार्थ व्यवहार के आधार पर तीन वर्गों में विभाजित किया गया है। नंबर वन प्रतिचुंबकीय पदार्थ, नंबर दो अनुचुंबकीय और तीसरा क्या होता है? लौह चुंबकीय।
लौह चुंबकीय।
ठीक ना? प्रतिचुंबकीय, अनुचुंबकीय, लौह चुंबकीय। देखो भाई बड़ा मस्त है समझने के लिए। प्रति से क्या होता है? प्रतिकर्षित। क्या होता है?
हम्म, प्रतिकर्षित।
प्रतिकर्षित। ऐसे पदार्थ जिनको, ऐसे पदार्थ जिनको शक्तिशाली चुंबक के क्षेत्र में लाया जाए तो वो क्षेत्र से दूर भागते हैं, क्षेत्र से दूर भागते हैं, मतलब क्षेत्र से प्रतिकर्षित होते हैं, क्षेत्र से प्रतिकर्षित।
दूर भाग। प्रतिकर्षित।
जैसे बिना पढ़ने वाला बच्चा जो होता है उसको अच्छी क्लास दी जाए तो निकल लेता है वहां से, पढ़ना नहीं है, समझ गया ना?
हम्म। Yes sir.
खेल की तरफ आकर्षित होगा, पढ़ाई से दूर भाग लेगा। तो ऐसा जो पदार्थ प्रतिचुंबकीय पदार्थ वे पदार्थ होते हैं जो शक्तिशाली चुंबक कह लो या शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र में प्रतिकर्षित होते हैं। समझ में आया?
Yes sir.
इनको बोलते हैं प्रतिचुंबकीय पदार्थ। इनके प्रत्येक परमाणु का नेट चुंबकीय आघूर्ण शून्य होता है। इनके प्रत्येक परमाणु का नेट चुंबकीय आघूर्ण शून्य होता है। कब? शुरुआत में। कब काय में भैया? शुरुआत में। इनके प्रत्येक परमाणु का जो नेट चुंबकीय आघूर्ण होता है शून्य हुआ करता है, एक दूसरे को डोमेन में इस तरीके से जकड़े रहते हैं। तो इसमें नेट चुंबकीय आघूर्ण कितना हो गया?
Zero.
जीरो। अब जैसे ही तुम मान लो यहाँ पे नॉर्थ लेके आए और यहाँ पे साउथ लेके आए और इसके बीच में ये पदार्थ रखे, बोलो हाँ या ना?
Yes sir.
तो ईमानदारी से ये बनना क्या था? साउथ था, और ये क्या बनना था?
Hmm.
नॉर्थ था, तभी तो आकर्षित होता।
North. Yes sir.
तो ये बन जाएगा नॉर्थ और ये बन जाएगा साउथ, मतलब उल्टे डायरेक्शन में चुंबकित हो जाएगा ये।
South. Yes sir.
और उल्टे डायरेक्शन में जब चुंबकित होगा तो क्षेत्र से दूर की तरफ भागेगा। तो क्या लिखा है? प्रतिचुंबकीय पदार्थ वे पदार्थ होते हैं जो शक्तिशाली चुंबक से प्रतिकर्षित होते हैं। इनके प्रत्येक परमाणु का नेट चुंबकीय आघूर्ण, ये लाइन याद रखना, कितना होता है बेटा?
शून्य।
शून्य होता है। परंतु जब इनको बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाने पर वे क्षेत्र की विपरीत दिशा में चुंबकित होकर के क्षेत्र के लंबवत हो जाते हैं। लंबवत कैसे होते हैं? बड़ी मजेदार स्टडी है। देखो जैसे मान लो तुम यहाँ पे क्षेत्र रखे हो और ये है, समझ में आया? तो ये ऐसे तो होगा और ऐसे होने के बाद ये घूम करके ऐसा हो जाएगा।
Yes sir.
मालूम उसे दिक्कत क्या है? वो कहेगा कि मेरे अंदर से ज़्यादा लाइंस ऑफ फोर्सेस नहीं जानी चाहिए, समझ में है ना? अगर ये ऐसा लेटा रहता तो इसके अंदर से ज़्यादा लाइंस ऑफ फोर्स से जाने की गुंजाइश होती कि नहीं होती?
Yes sir.
तो क्या हो जाएगा, ये ऐसे हो जाएगा। समझ गए ना? तो प्रति प्रतिचुंबकित जो होगा वो क्या हो जाएगा, क्षेत्र के लंबवत हो जाएगा। क्षेत्र के, याद रखना, क्षेत्र के लंबवत, ये प्रॉपर्टी आती है कि क्षेत्र के कैसे हो जाते हैं, ये क्षेत्र के लंबवत हो जाते हैं।
लंबवत
ये हो गई बात लंबवत की। अब बात करते हैं नेक्स्ट टाइप के भाई अनुचुंबकीय। क्या बात करते हैं? एक तो प्रति हो गया दूर वाला, एक हो गया अनु यानी पास वाला।
अनुचुंबक
अनु यानी पास वाला।
पास
अनुचुंबकीय पदार्थ वे पदार्थ होते हैं जो शक्तिशाली चुंबक के द्वारा क्या होते हैं, आकर्षित। मगर कितना आकर्षित, बहुत ज्यादा नहीं, थोड़ा सा, है ना, अल्प आकर्षित होते हैं।
हम्म
क्या होते हैं?
अल्पा का
अल्प आकर्षित। इनमें प्रत्येक परमाणु का एक नेट चुंबकीय आघूर्ण होता है। वहां पर चुंबकीय आघूर्ण कितना होता था? जीरो।
शून्य
मगर यहां पर प्रत्येक परमाणु का एक नेट चुंबकीय आघूर्ण होता है।
होता है।
परंतु किंतु बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में परिणामी चुंबकीय आघूर्ण कितना हुआ करता है?
शून्य।
शून्य हुआ करता है। ठीक है ना।
यस सर।
बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में परिणामी चुंबकीय आघूर्ण शून्य हुआ करता है। बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर ऐसे पदार्थों में चुंबकन उत्पन्न हो जाता है और वो घूम करके क्षेत्र के समानांतर हो जाएंगे।
समांतर।
जैसे मान लो तुमने यहाँ पर रखा नॉर्थ और साउथ, बोलो हाँ।
Yes sir.
अब तुम ये डंडी खड़ी भी रखे थे, समझ गए ना, डंडी खड़ी भी रखे थे, तो अनुचुंबकीय है।
Hmm yes.
तो अनुचुंबकीय में जो पहले जो नेट चुंबकीय आघूर्ण शून्य था, अब वो अलाइनमेंट कर लेंगे। क्या कर लेंगे? वो अलाइनमेंट कर लेंगे।
Alignment.
समझ गए ना।
Yes sir.
और कैसे डायरेक्शन में अलाइनमेंट करेंगे, ये घूम जाएगा पूरा। अब ये नॉर्थ है तो ये क्या बन जाएगा, साउथ, ये क्या बन जाएगा, नॉर्थ।
South. North.
आई बात समझ में ना।
Yes sir.
और ये जो डोमेन थे जो पहले बंद रहे होंगे जिस समय चुंबकीय आघूर्ण जीरो रहा होगा, डोमेन जानते हो, मॉलिकुलर मैग्नेट, आणविक चुंबक, आणविक चुंबक।
चुंबक।
दुनिया का कोई भी मेटल लो, उसके अंदर छोटे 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 आणविक चुंबक अपने आप को क्लोज पैटर्न में रखा करते हैं संभाल करके। इस व्यवस्था को बोलते हैं डोमेन। क्या बोलते हैं इसको?
डोमेन।
डोमेन। इस व्यवस्था को अपन डोमेन बोला करते हैं। तो बेटा ये जो आणविक चुंबक हुआ करता था ये सीधे अरेंज हो जाएगा बेटा इस तरीके से, समझ गए, क्षेत्र की दिशा में अलाइन हो जाएगा।
यस।
ये जो चुंबक था घूम करके ऐसे आ जाएगा, तो इसको बोलते हैं कौन सा, अनुचुंबकीय। क्या बोलते हैं, ठीक है ना।
अनुचुंबक। हम्म
तो क्षेत्र की दिशा में अपने आप को ये विस्थापित कर लेंगे।
yes sir.
अगला लौह चुंबकीय पदार्थ। ऐसे पदार्थ होते हैं जो चुंबक की तीव्रता तेजी से, जो चुंबक की ओर तीव्रता से आकर्षित होते हैं। जो लोहा वोहा आप खेलते हो, ये सब कौन से हैं पदार्थ भैया? लौह चुंबकीय। कौन से हैं?
Law.
लौह चुंबकीय। यस। इन पदार्थों के प्रत्येक परमाणु में नेट चुंबकीय आघूर्ण हुआ करता है। इन पदार्थों के प्रत्येक परमाणु में नेट चुंबकीय आघूर्ण हुआ करता है। देखो पदार्थ का परमाणु, नेट चुंबकीय आघूर्ण आपने देखा होगा, केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, paired electron non paired electron का फंडा होता है, हाँ या ना, है ना।
Yes sir. Hmm
तो इसमें हर परमाणु की बात हो रही थी यहाँ पे, इसलिए मैंने ये बात जाहिर करी। इन पदार्थों के प्रत्येक परमाणु में नेट चुंबकीय आघूर्ण हुआ करता है। कई परमाणु अन्योन्य क्रिया करके अनेक समूह बनाते हैं, जिन्हें इन समूह को क्या बोलते हैं, डोमेन। अभी मैंने बताया था आणविक चुंबक ही जो अणु होते हैं छोटे-छोटे, वो पैटर्न बना लेते हैं। उन पैटर्न को क्या बोलते हैं, डोमेन, बिल्कुल सही बात है, है ना।
yes sir.
प्रत्येक डोमेन चुंबकीय आघूर्ण, प्रत्येक डोमेन में चुंबकीय आघूर्ण एक ही दिशा में संरेखित रहता है। प्रत्येक डोमेन में चुंबकीय आघूर्ण एक ही दिशा में संरेखित रहता है, अतः बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में भी प्रत्येक डोमेन एक चुंबक की भांति व्यवहार करता रहता है, किंतु वे इस प्रकार अभिविन्यासित रहते हैं कि परिणामी चुंबकीय आघूर्ण शून्य होता है। कब? जिस समय आप चुंबकीय क्षेत्र नहीं लगाते हो। समझ में आया? तो देखना ये फंडा क्या कह रहा है। ये फंडा ये कह रहा है, देखो मतलब कुल मिला के ये आ रहा है कि जब तक तुमने चुंबकीय क्षेत्र नहीं लगाया, चाहे तुम अनुचुंबकीय ले लो, चाहे प्रतिचुंबकीय ले लो, चाहे तुम लौह चुंबकीय ले लो, सुन रहे हो, सभी का नेट चुंबकीय आघूर्ण कितना था?
Yes sir. Hmm.
जीरो था। सभी का नेट चुंबकीय आघूर्ण कितना था?
Zero.
जीरो था। कब? क्षेत्र लगाने के पहले, क्षेत्र लगाने के पहले।
Yes. Five.
अब यदि क्षेत्र लगाया है तो क्या हाल होता है? ये जो मैं दिखा रहा था तुमको, ये नॉर्थ साउथ की व्यवस्था, ये है नॉर्थ, ये क्या है?
South.
साउथ। ये साउथ है तो यहाँ पे नॉर्थ आएगा, यहाँ पे क्या आएगा?
South.
साउथ। ये आ गया, बोलो यस नो। ये क्लोज पैटर्न बना लिए।
Yes. Hmm.
अब आपने पढ़ा होगा फिजिक्स में कि अगर तीन सदिश बैक टू बैक अगर लगते हैं तो उनका परिणामी कितना होता है?
Hmm. Zero.
जीरो लगता है ना, मैथ में पढ़ा है ना, A B plus B C plus C A बराबर कितना?
Yes sir.
जीरो।
Zero.
तो इस तरीके से क्लोज पैटर्न में रहते हैं तो इनका कुल कुल चुंबकीय आघूर्ण कितना होता है? जीरो। समझ में आया ना?
Yes sir.
हाँ, एक ही दिशा में संरेखित रहते हैं, अतः बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में प्रत्येक डोमेन एक चुंबक की भांति व्यवहार करता है, किंतु ये इस प्रकार अभिविन्यासित रहते हैं कि इनका परिणामी चुंबकीय आघूर्ण कितना होता है। ये बारे मैंने बताई।
Hmm.
अब बोलोगे आणविक चुंबक क्या है बेटा? ये अपने आप में आणविक चुंबक है, इसका आघूर्ण होगा, इसका भी होगा, मगर इसका भी होगा, समझ गए ना?
Yes. Hmm. Yes.
बट ये तीनों आपस में ऐसे जम गए हैं कि इनका कितना हो जाएगा? जीरो।
Zero.
तीन बच्चे, यहाँ छत्रपाल खड़ा है, यहाँ श्री खड़ा है, यहाँ मुकुल पड़ा है, दोनों इधर से ये हाथ दे रहा है, इधर से ये हाथ दे रहा है, ये अपना हाथ इधर से दे रहा है, ये अपना हाथ इधर से दे रहा है, ये हाथ इधर से दे रहा है, ये हाथ इधर से दे रहा है, तीनों एक दूसरे को जी भर के खींच रहे हैं।
Yes.
नेट बल कितना होगा?
Zero.
जीरो, क्योंकि सिस्टम में स्टेबल है।
Yes sir. Hmm.
चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में अधिकाधिक डोमेन चुंबकीय क्षेत्र के दिशा में संरेखित होने होते हैं। सबसे ज्यादा डोमेन इसके जो होते हैं चुंबकित हो जाते हैं।
Yes sir.
अनुचुंबकीय में भी यही होता है, डोमेन विस्थापित होते हैं, मगर अनुचुंबकीय में इसमें विस्थापन की मात्रा कम होती है, इसके डोमेन कम अलाइन होते हैं और इसके भरपूर डोमेन अलाइन होते हैं। समझ गए ना? तो ऐसे इस प्रकार के चुंबक को हम क्या बोलते हैं?
Lodge.
लौह चुंबक। तो यहाँ पर एक बहुत अच्छा कंसेप्ट है, बहुत बढ़िया आपने सवाल किया है कि चुंबकीय प्रवृत्ति से आप क्या समझते हैं, ठीक ना? इसको आप प्रैक्टिकली समझिए कि चुंबकीय प्रवृत्ति क्या होती है। मान लो यहाँ पर मैं हूँ, ओके, और मेरे से 10 मीटर की दूरी पर दो बच्चे बिल्कुल खड़े हुए हैं, मतलब इससे मेरी दूरी यहाँ पे 10 मीटर है, इससे भी है, उससे भी 10 मीटर है। मैंने ए को बुलाया और मैंने बी को बुलाया, मैंने कहा ए इधर आओ, और साथ ही मैंने कहा बी तुम भी इधर आओ, ए बी इधर आओ। बोले यस और नो।
Yes sir.
अब ए जो है वो तुरंत मेरे तरफ दौड़ करके आ गया भड़ाक से, देखा होगा आपने।
Yes. Hmm.
बी जो है आराम से थोड़ा लहरा वहरा करके दूसरे काम भी करके आराम आराम से मेरे पास आता है। तो ए मेरे प्रभाव में जल्दी से आ गया, बी मेरे प्रभाव में जल्दी से आ गया, देर से आया।
Hmm.
बोलो हाँ।
Yes sir.
अब एक चीज होता है जिसको नाम है चुंबकन बल। क्या बोलते हैं?
चुंबकन बल।
मैग्नेटाइजिंग फोर्स। तुम खुद बताओ कि मैंने दोनों पर समान बल लगाया कि अलग अलग लगाया?
समान।
भाई मैंने क्लास में सबको बच्चों को समान पढ़ाया, पढ़ाया ना।
हम्म। Yes.
ऐसे यहाँ पे भी मैंने इस बच्चे को, दोनों बच्चों को समान रूप से बुलाया ना, दोनों पर मेरे से सेम डिस्टेंस पर है।
हम्म।
मैंने कहा ए बी इधर आओ साथ में, तो मैंने किसी के साथ पार्शियलिटी तो की नहीं, दोनों को मैंने समान बल से बुलाया।
Yes sir.
उसको बोलते हैं चुंबकन तीव्रता। क्या बोलते हैं?
चुंबकन तीव्र।
सॉरी, चुंबकन क्षेत्र, चुंबकन ये चुंबकन बल,
क्षेत्र। Yes sir.
ठीक है ना, चुंबकन बल। तो मेरा यहाँ पर चुंबकन बल मान लो कितना है, एच। अच्छा यहाँ पे भी कितना होगा?
H.
एच ही होगा। बोले यस और नो। दोनों पर मेरा चुंबकन क्षेत्र बराबर है कि नहीं है?
Yes sir.
अब इस बच्चे को मेरी बात ज्यादा समझ में आई, आई कि नहीं आई?
Hmm.
इस बच्चे को मेरी बात कम समझ में आई। क्लास की माहौल की बात किया जाए तो इसको मेरी ज़्यादा बात समझ में आई, इसको मेरी बात कम समझ में आई।
Yes.
मतलब मेरे द्वारा दिए गए क्षेत्र में जो पहला पदार्थ है उसके अंदर ज़्यादा चुंबकीय आघूर्ण डेवलप हुआ, हाँ या ना?
Yes sir.
और दूसरे बच्चे के अंदर मेरे क्षेत्र में कम चुंबकीय आघूर्ण डेवलप हुआ, हाँ या ना?
Hmm.
तो जिसके प्रति एकांक आयतन में जन्म लेने वाले चुंबकीय आघूर्ण को बोलते हैं चुंबकन तीव्रता। क्या बोलते हैं?
चुंबकन तीव्रता।
चुंबकन तीव्रता।
तीव्र।
आई सुन लेना भाई साहब, दो चीजें यहाँ पे पढ़ा रहा हूं, एक चुंबकन क्षेत्र और दूसरा चुंबकन तीव्रता। चुंबकन क्षेत्र, चुंबकन तीव्रता।
तीव्रता।
तो चुंबकन क्षेत्र तो मैंने क्या बताया, मैंने क्या लगाया, एच। और चुंबकन तीव्रता मतलब मेरे क्षेत्र में ये कितना ज्यादा इसके अंदर आघूर्ण डेवलप हुआ प्रति एकांक आयतन, प्रति एकांक आयतन मतलब प्रति एकांक आयतन में जन्म लेने वाले चुंबकीय आघूर्ण को हम बोलते हैं क्या, चुंबकन क्षेत्र की तीव्रता।
हम्म। आयतन। तीव्रता।
आई बात समझ में?
Yes sir.
तो ये चुंबकन क्षेत्र की तीव्रता हो गई। इसके अंदर चुंबकन क्षेत्र की तीव्रता ज्यादा है, इसके अंदर क्या है, सॉरी, इसके अंदर चुंबकन क्षेत्र की तीव्रता क्या है, कम है, क्योंकि इसके अंदर आघूर्ण ज्यादा बना, इसके अंदर आघूर्ण कम बना।
हम्म। कम बना।
अब आ जाओ भाई फंडे पे आते हैं। देखिए मैंने ये कहा कि अगर H फोर्स लगाने पर, कितना कितना क्षेत्र लगाने पर, H, H बल लगाने पर जो किसी मटेरियल के अंदर जो चुंबकन तीव्रता बनती है वो कितनी बनती है?
एच।
आई। क्या बोलते हैं?
आई।
आई। चुंबकन तीव्रता, तीव्रता मतलब इंटेंसिटी, इंटेंसिटी का सिंबल क्या है? आई। अतः एकांक चुंबकीय क्षेत्र में बनने वाली चुंबकन तीव्रता क्या होगी? आई अपॉन एच।
यस
इसको बोलते हैं चुंबकीय प्रवृत्ति। क्या बोलते हैं?
चुंबकीय प्रवृत्ति।
दिए गए, लगाए गए चुंबकीय क्षेत्र में स्टैब्लिश होने वाली चुंबकन तीव्रता को एकांक क्षेत्र में आने वाली चुंबकन तीव्रता को क्या बोलते हैं? चुंबकीय प्रवृत्ति।
प्रवृत्ति।
इसको एक्स से डिनोट, काई से डिनोट करते हैं, equal to I upon H.
H.
समझ में आया?
हम्म।
अब एच का मान निश्चित करने पर एक में भला बिल्कुल ज़्यादा तीव्रता क्रिएट हो रही है, मतलब मैंने एक लाइन पढ़ाया और उसको दस लाइन का ज्ञान हो गया। बोलो हाँ या ना?
यस।
भाई मैंने यहाँ से कुछ बोला और अलग-अलग बच्चे जो हैं अलग-अलग कंसेप्ट गेन कर रहे हैं, तो इसमें जो सबसे ज़्यादा जिसके अंदर आघूर्ण डेवलप होगा उसकी चुंबकन तीव्रता उस पदार्थ की क्या होगी?
हम्म।
सबसे ज़्यादा, है या ना?
सबसे ज़्यादा। यस।
और जिसके अंदर सबसे कम आघूर्ण डेवलप होगा उसकी तीव्रता क्या होगी? सबसे कम।
कम।
समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर हो गया बेटा? तो देखिए क्या लिखा है, किसी पदार्थ में उत्पन्न चुंबकन तीव्रता और चुंबकन क्षेत्र के अनुपात को उस पदार्थ की क्या बोलते हैं?
हम्म।
चुंबकीय प्रवृत्ति। सबसे घटिया डेफिनेशन, अनुपात कर दिया, समझ गए ना?
यस। हम्म।
या प्रति एकांक चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकन क्षेत्र पर किसी नमूने पर, किसके नमूने पर? चुंबकीय पदार्थ के नमूने पर आने वाली, उत्पन्न होने वाली चुंबकन तीव्रता को क्या बोलते हैं? उस पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति।
चुंबकीय प्रवृत्ति।
समझ गए ना?
यस।
इसे काई से रिप्रेजेंट करते हैं। किस, किससे रिप्रेजेंट कर, जाई, जाई, ये जाई है।
यस।
किससे रिप्रेजेंट करते हैं?
जाई।
जाई से। समझ गए ना? इसे जाई से रिप्रेजेंट करते हैं। यह शुद्ध निष्पत्ति है, मतलब इसका कोई मात्रक नहीं होता, क्योंकि जो नीचे वाले की इकाई है वही ऊपर वाले की इकाई है।
नहीं। यस।
तो नीचे वाले की इकाई से ऊपर वाले की इकाई कट गई। वास्तव में चुंबकीय प्रवृत्ति एक प्राचल है, प्राचल मतलब बदलने वाली चीज है, जिससे पता चलता है कि पदार्थ को चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाए तो वह कितनी जल्दी से चुंबकित होगा।
होगा।
यही बात मैंने क्या बताई कि तुमको कितनी जल्दी से मेरी बात समझ में आएगी। एक ही क्षेत्र में तीन नमूने रखे हुए हैं, तीसरे वाले के अंदर अगर भल भला करके मैग्नेटिक डाइपोल डेवलप हो गया, मतलब उसका चुंबकन क्षेत्र क्या है? बहुत स्ट्रांग है।
यस।
समझ गया ना? उसकी चुंबकीय प्रवृत्ति क्या है? बहुत स्ट्रांग है।
ज़्यादा।
क्लियर हो गया?
हम्म।
तो चुंबकीय प्रवृत्ति का मान जितना ज़्यादा बड़ा होगा, मतलब वो पदार्थ उतना ज़्यादा अच्छा चुंबकीय पदार्थ होगा।
यस।
तो हम समझ सकते हैं सबसे कम चुंबकीय प्रवृत्ति किसकी होगी? प्रतिचुंबकीय की, फिर किसकी?
अनु लौह चुंबक।
अनुचुंबकीय की, फिर किसकी? लौह चुंबकीय की। समझ में आया कि नहीं आया?
यस सर।
क्लियर हो गया? चलिए ओके, तो अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सत्रह है। यहाँ पे कह रहा है कि परमाणवीय मॉडल के आधार पर अनुचुंबकत्व की व्याख्या कीजिए। भाई परमाणवीय मॉडल क्या है? परमाणवीय मॉडल यही है कि दुनिया में जितने भी पदार्थ होते हैं दुनिया में जितने भी पदार्थ होते हैं उन सब के अंदर क्या होते हैं? अणु होते हैं। और हर अणु का अपना एक विशेष प्रकार का चुंबकत्व हुआ करता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉनों के चक्रण के आधार पे हर अणु जो होता है, इलेक्ट्रॉन के चक्रण के आधार पे, कौन सा इलेक्ट्रॉन? वैलेंस इलेक्ट्रॉन। वैलेंस इलेक्ट्रॉनों के आधार पे हर अणु जो है अपना एक चुंबक बनाता है, जिसको हम बोलते हैं आणविक चुंबक। ठीक है ना? तो हर अणु एक चुंबक बनाता है, उस चुंबक को हम बोलते हैं आणविक चुंबक। चलो तो फिर आगे बात की जाए। चुंबकत्व के परमाणुवीय मॉडल के आधार पर अनुचुंबकत्व की व्याख्या कीजिए। अनुचुंबकीय पदार्थ एक ऐसे पदार्थ होते हैं जिनके परमाणुओं में इलेक्ट्रॉनों की संख्या विषम होती है। लो पहली लाइन लिख लो, अनुचुंबकीय पदार्थ के परमाणुओं में इलेक्ट्रॉनों की संख्या विषम होती है, यह आपको मेमोराइज करना पड़ेगा। ठीक, अब इलेक्ट्रॉनों की संख्या विषम होती है, जैसे मान लो भाई साहब क्लोरीन। अब क्लोरीन में सत्रह इलेक्ट्रॉन है, कितने हैं? सत्रह, तो सोलह प्लस एक की जोड़ी बनेगी, सोलह प्लस एक की जोड़ी बनेगी आपके पास में, मतलब एक दो तीन चार पाँच छः, इस तरीके से सोलह प्लस एक की जोड़ी बनेगी। तो एक का पलड़ा भारी रहेगा, क्यों? क्योंकि विषम है भाई। अगर अठारह होते तो जितने ऊपर चक्रण करने वाले उतने नीचे चक्रण करने वाले, जिसको आप बोलते हो केमिस्ट्री में एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज, परंतु यहाँ पर विषम है तो एक तरफ का चक्रण करने वाले ज़्यादा रहेंगे, एक तरफ का चक्रण करने वाले कम रहेंगे। तो चुंबकीय मॉडल के आधार पर अनुचुंबक की व्याख्या हम कर रहे थे। अनुचुंबकीय पदार्थ एक ऐसे पदार्थ होते हैं कि जिनमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या विषम होती है। इंपॉर्टेंट लाइन ये है, अनुचुंबकीय में विषम। इन पदार्थों के प्रत्येक परमाणु में ऐसे इलेक्ट्रॉन की अधिकता होती है जिनका चक्रण एक ही दिशा में होता है। बिल्कुल सही बात है। जैसे अपन ने क्लोरीन का एक परमाणु ले लिया तो ऐसे इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होगी जिनका चक्रण एक ही दिशा में होता है। राइट बात है, ऐसे ज्यादा होंगे। अतः प्रत्येक परमाणु का एक नेट चुंबकीय आघूर्ण होगा। बिल्कुल सही बात है। क्यों? क्योंकि एक ज्यादा है ना, एक ज्यादा है। अठारह थे तो अठारह में नौ ऊपर और नौ नीचे, बट अगर सत्रह हैं तो नौ ऊपर और आठ नीचे, या नौ नीचे तो आठ ऊपर। ऊपर नीचे का मतलब क्या है? क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, केमिस्ट्री की भाषा में का एक नेट चुंबकीय आघूर्ण होता है। ठीक, फलस्वरूप प्रत्येक परमाणु एक लघु चुंबक की भांति व्यवहार करता है, जिसे परमाणवीय चुंबक कहते हैं। ये मैंने पहले भी बताया। बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में परमाणुवीय चुंबक अनियमित रूप से अभिविन्यासित रहते हैं। किस रूप से? अनियमित रूप से। कब तक? जब तक ऑर्डर नहीं आया है, चुंबकीय क्षेत्र जब तक बाहर से लगा नहीं है। और जब तक बाहर से चुंबकीय क्षेत्र लगा नहीं है तो ये अनियमित रूप से अभिविन्यासित रहेंगे। फलस्वरूप पदार्थ का चुंबकीय आघूर्ण कितना होगा? शून्य होगा। इसलिए चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में अचुंबक, अनुचुंबकीय पदार्थ किसी प्रकार का चुंबकीय गुण प्रदर्शित नहीं करते हैं। जी हाँ, चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में चुंबकीय पदार्थ किसी प्रकार के चुंबकीय क्षेत्र का प्रदर्शन नहीं करते हैं, चुंबकीय गुण का प्रदर्शन नहीं करते। मैं आपको याद दिला दूँ, अनुचुंबकीय पदार्थ वे चुंबकीय पदार्थ होते हैं जो चुंबकीय क्षेत्र लगाए जाने पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में अपने आप को विस्थापित कर लेते हैं और थोड़ा सा उनके प्रति चुंबकन प्रदर्शित करते हैं। प्रतिचुंबकीय क्या होते हैं? क्षेत्र के लंबवत हो जाते हैं। अभी तक तो ये पढ़ा। अब आइए, अभी तक क्षेत्र लगाया नहीं, और जब तक क्षेत्र लगाया नहीं मतलब क्या था, शॉर्ट में बना दूं मैं यहाँ पे कि जब तक B बराबर जीरो था तब तक H बराबर क्या था, जीरो था, सॉरी M बराबर, चुंबकीय आघूर्ण कितना था, जीरो था। बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में प्रत्येक परमाणुवीय चुंबक पर एक बल युग्म कार्य करने लगता है जो परमाणुवीय चुंबक को घुमा करके क्षेत्र की दिशा में लाने का प्रयास करता है। जी हाँ, जैसे ही आप B लगाओगे, जैसे ही आप B लगाओगे, B अप्लाई करोगे, चुंबकीय क्षेत्र अप्लाई करोगे, किसके ऊपर? चुंबकीय पदार्थ के ऊपर। इसके अंदर चुंबकीय पदार्थ रखा हुआ है, तो जो उल्टे सुलटे घूमे हुए थे इनके ऊपर क्या काम करेगा? बलयुग्म काम करेगा, और ये सब के सब क्या हो जाएंगे? क्षेत्र की दिशा में अलाइन हो जाएंगे। सब के सब क्षेत्र की दिशा में अलाइन हो जाएंगे। अलाइन मतलब कि संरेखित हो जाएंगे। लो भाई, तो बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में प्रत्येक परमाणुवीय चुंबक पर एक बलयुग्म कार्य करने लगता है जो कि परमाणुवीय चुंबक को घुमाकर क्षेत्र की दिशा में लाने का प्रयास करता है। फलस्वरूप परमाणु चुंबक क्षेत्र के समानांतर होने लगते हैं और अनुचुंबकीय पदार्थ चुंबकीय गुण का प्रदर्शन करने लगता है। कैसे भाई? जब ये अलाइनमेंट हो जाएंगे तो मान लो ये वाली जो चोंच दिख रही है ये नॉर्थ है और ये जो पूंछ है ये साउथ है, तो जब ये बनेगा अलाइनमेंट होने के बाद तो कुछ इस तरीके की व्यवस्था बनेगी।
तो ये चोंच फाइनली जो है, इधर कुछ गई चोंच ही चोंच और इधर को पूंछ ही पूंछ। तो ये इतनी सारी चोंच क्या बनाएँगी? नॉर्थ पोल। और ये वाली पूंछ क्या बनाएँगी? South pole. तो हम ये कहेंगे कि हमारा जो चुंबकीय पदार्थ है वो चुंबकित हो चुका है। उसने अपने अंदर जितने भी आघूर्ण बन रहे थे उन आघूर्णों को, मॉलिक्यूलर मैग्नेट को, चुंबकीय अणुओं को संरेखित कर लिया है। फलस्वरूप परमाणवीय चुंबक, हाँ ये नाम याद रखना, परमाणवीय चुंबक, इंग्लिश में बोलते हैं मॉलिक्यूलर मैग्नेट, क्षेत्र के समांतर होने लगते हैं और अनुचुंबकीय पदार्थ चुंबकीय गुण का प्रदर्शन करने लगते हैं। इस तरीके से अनुचुंबकीय पदार्थ जो होते हैं वो भी हल्के फुल्के मामूली से मैग्नेट बन जाते हैं। अब मामूली मैग्नेट क्यों बनते हैं? क्योंकि इनकी चुंबकीय प्रवृत्ति कम होती है, ठीक है ना। इनकी जो चुंबकीय प्रवृत्ति हुआ करती है वो कम हुआ करती है। आ जाओ देख लो भाई साहब, अभी जो मैंने बताया क्षेत्र की अनुपस्थिति में कोई इधर जा रहा था, कोई उधर जा रहा था, कोई इधर जा रहा था, कोई इधर जा रहा था, बट हालत देखो भाई क्या थी। अगर एक का चुंबकीय आघूर्ण नीचे आ रहा था तो एक का कहाँ जा रहा था? ऊपर। मतलब जिससे कि टोटल यहाँ पे चुंबकीय आघूर्ण कुल इस सिस्टम का मैं बात कर रहा हूं, इस तंत्र का, इस सिस्टम का, इस व्यवस्था का जो कुल चुंबकीय आघूर्ण था वो कितना था भैया? जीरो था। परंतु जैसे ही आपने इसको क्षेत्र की उपस्थिति में लाया, इसको मैग्नेटाइज किया, चुंबकन करने के बाद जो चुंबकीय आघूर्ण होगा वो जीरो नहीं होगा, ठीक है ना। तो एक पोल आपका नॉर्थ बन जाएगा, एक पोल आपका साउथ बन जाएगा और इसके अंदर चुंबकीय प्रवृत्ति विकसित हो जाएगी। चलिए अब आप बात करते हैं, ये तो देख लिया आपने अनुचुंबकत्व का मॉडल देख लिया। अब आइए बात करते हैं प्रतिचुंबकत्व के मॉडल की। क्वेश्चन है, चुंबकत्व के परमाणुवीय मॉडल के आधार पर प्रतिचुंबकत्व की व्याख्या कीजिए। बहुत बढ़िया। प्रतिचुंबकत्व पदार्थ ऐसे पदार्थ होते हैं जिसमें परमाणुओं के इलेक्ट्रॉनों की संख्या सम होती है, ठीक है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या सम, याद रखिएगा, अणु में विषम और प्रति में सम, ये थोड़ा याद रख के जाना पड़ेगा, मेमोराइज करके जाना पड़ेगा, इसका कोई विकल्प नहीं अपने पास। तो प्रतिचुंबकीय पदार्थ में संख्या होती है सम, ठीक है ना, और इसमें क्या होती है, अनुचुंबकीय पदार्थ में होती है विषम। ये लो, प्रतिचुंबकीय पदार्थ एक ऐसे पदार्थ होते हैं जिसमें परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या सम होती है। प्रत्येक परमाणु दो दो इलेक्ट्रॉन के एक युग्म बनाते हैं। प्रत्येक युग्म में इलेक्ट्रॉनों के चक्रण की दिशा एक दूसरे के विपरीत होती है। भाई आप जानते हो ना, कि भाई प्रत्येक परमाणुओं में इलेक्ट्रॉनों की संख्या सम होती है, प्रत्येक परमाणु में दो दो इलेक्ट्रॉन एक ही युग्म बनाते हैं। कैसे? जब ऑर्बिटल भरते हो, जब ऑर्बिटल भरते हो तो एक ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं? दो। और दोनों ऑर्बिटल के जो चक्रण होते हैं वो विपरीत होते हैं कि समान होते हैं? विपरीत होते हैं। प्रत्येक युग्म के इलेक्ट्रॉनों के चक्रण की दिशा एक दूसरे के विपरीत होती है, ये भी पता है। अतः प्रत्येक युग्म इलेक्ट्रॉन एक दूसरे के चुंबकीय आघूर्ण को निरस्त कर देते हैं। वाह भाई क्या बात है, मतलब निरस्त हो गया इस ऑर्बिटल का। अगर आप देखोगे कुल चुंबकीय आघूर्ण को कितना मिलेगा? जीरो। फलस्वरूप प्रत्येक चुंबकीय आघूर्ण का नेट चुंबकीय आघूर्ण शून्य होता है। जब किसी प्रतिचुंबकीय पदार्थ को बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो इलेक्ट्रॉनों के प्रतियुग्म युग्म के इलेक्ट्रॉनों की चक्रण गति विपरीत होने के कारण इनका कोणीय वेग बढ़ जाता है और दूसरे का कोणीय वेग घट जाता है। बहुत प्यारी बात करिए भाई साहब। क्यों भाई साहब? क्योंकि एक का जो है चक्रण दोनों का विपरीत है, तो एक है क्लॉकवाइज और एक है एंटी क्लॉकवाइज, तो बाहरी जो चुंबकीय क्षेत्र लगाया गया है वो किसी एक का सपोर्ट करेगा। कैसे भाई? जैसे मान लो कि ये आपके पास बाहरी चुंबकीय क्षेत्र है तो और कोई ऐसे घूम रहा है तो क्लॉकवाइज घूम रहा है और एक एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, उल्टा, एक इधर वाला और एक इधर वाला। कौन घूम रहा है? इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना। तो अब यदि चुंबकीय क्षेत्र लगाया गया है तो चुंबकीय क्षेत्र में क्या लगता है? चुंबकीय बल लगता है, F equal to M B. तो एक का सपोर्ट करेगा और एक का अपोज करेगा, विरोध करेगा, तो एक का कोणीय वेग बढ़ जाएगा और दूसरे का कोणीय वेग घट जाएगा। फलस्वरूप एक इलेक्ट्रॉन से कोणीय वेग बढ़ गया, मतलब जोर जोर से गति करेगी और दूसरा धीरे से गति करेगी। तो फलस्वरूप एक इलेक्ट्रॉन से संबद्ध धारा का मान, मैं कहूंगा इस धारा को चुंबकीय धारा बोलो, मजा आएगा, का मान बढ़ जाता है तथा दूसरे से संबद्ध धारा का मान घट जाता है। इस प्रकार प्रत्येक युग्म के इलेक्ट्रॉनों का परिणामी चुंबकीय आघूर्ण शून्य नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि एक की धारा बड़ी रहेगी और एक की धारा छोटी रहेगी, और आपको पता है m बराबर होता है एन आई ए, फेरों की संख्या इंटू आई इंटू ए, फिलहाल यहाँ पे लगेगा आई ए। तो एक की धारा बड़ी है, एक की धारा छोटी है, तो चुंबकीय आघूर्ण जो होगा बच जाएगा, शून्य नहीं हो पाता है। कब? जब बाह्य क्षेत्र लगाया है। अतः प्रत्येक परमाणु में प्रतिचुंबकीय आघूर्ण, परिणामी चुंबकीय आघूर्ण प्रेरित हो जाता है जिसकी दिशा बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के विपरीत होती है।
ठीक है, <clears throat> जिसकी दिशा जो होती है, अतः प्रत्येक परमाणु में चुंबकीय आघूर्ण प्रेरित हो जाएगा। प्रत्येक परमाणु में चुंबकीय आघूर्ण प्रेरित हो जाएगा जिसकी दिशा बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के विपरीत होती है। विपरीत इसलिए क्योंकि ये अपने आप को विपरीत दिशा में चुंबकित करते हैं, तो इसमें जो इसके अंदर जो चुंबकीय क्षेत्र बनेगा वो लगाए गए चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के विपरीत दिशा में जन्म लेगा। इस प्रकार प्रतिचुंबकीय पदार्थ बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की विपरीत दिशा में थोड़े से क्या हो जाते हैं, चुंबकित हो जाते हैं। ठीक है, तो जो प्रतिचुंबकीय पदार्थ होते हैं वो विपरीत दिशा में चुंबकित हुआ करते हैं। तो ये दो बहुत अच्छे मॉडल थे और बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पर इस बुक में एक्सप्लेन किया गया है इसको कि किस तरीके से चुंबक चुंबकीय क्षेत्र लगाए जाने पर अनुचुंबकीय पदार्थों का और बाह्य चुंबकीय पदार्थों का व्यवहार हुआ करता है। आइए अगला बात करते हैं। प्रश्न क्रमांक 19, चुंबकत्व के परमाणुवीय मॉडल के आधार पर लौह चुंबकत्व की व्याख्या कीजिए। देखिए अभी तक जो आपका चुंबकत्व था वो हमने अणुओं के आधार पर समझाया है, मगर लौह चुंबकत्व जो है वो डोमेन के आधार पर समझाया जाता है। ठीक है ना, मतलब इसमें ऑलरेडी जो चुंबकत्व होते हैं, चुंबक जो हुआ करते हैं, एक ही एक टाइप के जो आणविक चुंबक होते हैं वो एक अन्योन्य क्रिया करके एक व्यवस्था बना लेते हैं। उस व्यवस्था को हम डोमेन बोलते हैं। उस व्यवस्था को हम क्या बोलते हैं, डोमेन। और जब हम बाह्य चुंबकत्व नहीं लगाते हैं, मतलब बी बराबर जीरो रहता है, तो वो डोमेन अपने आप को कुछ इस तरीके से अरेंज कर लेते हैं कि कुल चुंबकीय आघूर्ण जीरो हो जाता है, कुल चुंबकीय आघूर्ण जीरो हो जाता है। परंतु जैसे ही हम चुंबकत्व लगाते हैं, जैसे ही हम चुंबकत्व को ऑन करते हैं, ये जो डोमेन होते हैं ये बहुत तेजी से अपने आप को क्षेत्र की दिशा में अलाइन कर लेते हैं, मतलब एन बहुत ज़बरदस्त तरीके से बढ़ जाता है। इसलिए क्षेत्र की दिशा में अपने आप को ये बहुत प्रबल चुंबक की भांति व्यवहार करवाते हैं। आइए पढ़ते हैं इसका डोमेन थ्योरी। अनुचुंबकीय पदार्थों के भांति लौह चुंबकीय पदार्थों का प्रत्येक परमाणु एक छोटे-छोटे परमाणुवीय चुंबक की तरह व्यवहार करता है, जिसका नेट चुंबकीय आघूर्ण होता है। भाई चाहे कोई भी पदार्थ ले लो, उसके अंदर प्रत्येक परमाणु जो होता है, प्रत्येक परमाणु छोटे-छोटे चुंबक की तरह व्यवहार करता है, जिसका नेट चुंबकीय आघूर्ण होता है। अब यहाँ से नई लाइन आ रही है, <clears throat> ये तो पुरानी लाइन आ गई कि अनुचुंबकीय पदार्थों की भांति लौह चुंबकीय पदार्थों का प्रत्येक परमाणु एक छोटे-छोटे परमाणुवीय चुंबक की भांति व्यवहार करता है, जिसमें नेट चुंबकीय आघूर्ण होता है।
होता है तो फिर सो क्यों नहीं होता है? <coughs> चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में सो क्यों नहीं होता है? क्योंकि ऐसा व्यवस्था बना लेते हैं कि ज़ीरो कर देते हैं। लौह चुंबकीय पदार्थों के परमाणुओं में ऐसी जटिल अन्योन क्रियाएँ होती हैं। अब कैसी क्रियाएँ होती हैं हमको नहीं पता करना है। जटिल अन्योन क्रियाएँ होती हैं जिसके कारण अनेक परमाणुवीय चुंबक मिलकर नए समूह बना लेते हैं। ये लो भाई, तो ये जो परमाणुवीय चुंबक थे ये मिल करके नए समूह बना लिए। ये हैं इनके समूह, ये देखो ये हैं इनके समूह। अब इनके समूह की विशेषता देखो, ये इधर जा रहा है और ये इधर आ रहा है, उल्टा, ये नीचे से ऊपर और ये ऊपर से नीचे। अब ये एरो क्या है, एक पूंछ जो है साउथ है और एरो नॉर्थ है। तो देखोगे तो कुल ये जितने ऊपर हैं उतने नीचे हैं, तो ये एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे कि नहीं कर देंगे? कैंसिल कर देंगे, ठीक। अब मतलब अभी तो ये व्यवस्थित होने की प्रक्रिया में है। प्रत्येक समूह में परमाणुवीय चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण एक ही दिशा में व्यवस्थित रहता है। मतलब जो एक समूह वाले हैं वो सब के सब एक ही दिशा में अलाइनमेंट है। देख लो ये सब के सब एक ही दिशा में अलाइनमेंट है। इन्होंने ग्रुप बना लिए, इन्होंने ग्रुप बना लिए कि जो भाई साथ साथ वाले हैं वो साथ में आ जाओ। तो इन्होंने ग्रुप बना लिए। प्रत्येक समूह में परमाणुवीय चुंबकों का चुंबकीय आघूर्ण एक ही दिशा में संरेखित रहता है। परमाणुवीय चुंबकों के इन समूहों को डोमेन कहते हैं। तो ये जो आपके सामने पैटर्न दिख रहा है इसको हम क्या बोलते हैं? डोमेन बोलते हैं। बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में भी प्रत्येक डोमेन चुंबक की भांति व्यवहार करता है। किसकी बात कर रहा हूं मैं? डोमेन की। मतलब ये जो डोमेन है इतना सा हिस्सा, ये किसकी भांति व्यवहार करेगा? चुंबक की भांति। अरे भैया क्यों ना करेगा, सारे साउथ एक तरफ हैं, सारे नॉर्थ एक तरफ हैं, तो सब जुड़ तो आ जाएंगे। तो इसलिए भैया ये किसके जैसे व्यवहार करेगा? ये चुंबक की तरह व्यवहार करेगा। प्रत्येक डोमेन चुंबक की भांति व्यवहार करता है। क्यों? क्योंकि उनका नेट चुंबकीय आघूर्ण जीरो नहीं है, अपना अपना सबने जोड़ दिया। लो, बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में विभिन्न डोमेन अनियमित रूप से अभिविन्यासित रहते हैं। ये देखो बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की में ये अनियमित रूप से अभिविन्यासित है, ये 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 अभिविन्यासित है, और इस प्रकार से अभिविन्यासित हैं कि इनका संपूर्ण चुंबकीय क्षेत्र जीरो है। जैसे तुम इनको अगर बनाओगे, एक किसी डोमेन को उठा लोगे और जोड़ जोड़ के बनाओगे तो मालूम है क्या बनेगा? ये बनेगा आपका बहुभुज। कैसा बहुभुज बनेगा? चलो देख लो, एक जैसे ये एक ये है, एक ये है, एक ये है और एक ये है, बहुभुज। और अगर बहुभुज के चारों वेक्टर एक ही दिशा में बंद हो रहे हों तो बोलो इसका नेट कितना होता है? शून्य होता है। यस, तो इस प्रकार बहुभुज अनियमित रूप से अभिविन्यासित रहते हैं। फलस्वरूप डोमेन का परिणामी चुंबकीय आघूर्ण कितना होता है? शून्य। ये इंपॉर्टेंट बात है। अतः लौह चुंबकीय पदार्थ चुंबक की भांति व्यवहार नहीं करता। कब? जब तक बाह्य चुंबकीय क्षेत्र क्या है? शून्य है। लो भाई, अब भाई चुंबकीय क्षेत्र में रखना है तो हम रखने वाले हैं चुंबकीय क्षेत्र में। जब किसी लौह चुंबकीय पदार्थ को किसी बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो निम्न दो क्रियाएँ हो सकती हैं। अब भाई दो क्रियाएँ हो सकती हैं। पहली क्रिया क्या है? सभी डोमेन इस प्रकार से घूमने लगते हैं कि उनके चुंबकीय आघूर्ण की दिशाएँ बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के अनुदिश हो जाएँ। लो ये देखो, ये सब के सब अनुदिश हो गए, इधर आ गए, ये वाले घूम करके ऐसे आ गए तो ये सब इस तरफ हो गए, ये ऊपर वाले थे ये ऐसे उल्टा घूम गए तो इस तरीके से अरेंज हो गए। या तो ये हो गया या तो ये हो गया, इस तरीके से अलाइनमेंट हो गया। एक तो सीन ये बन सकता है, दूसरा क्या बनेगा वो देखते हैं। सभी डोमेन इस प्रकार घूमने लगते हैं कि उनके चुंबकीय आघूर्णों की दिशा बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के अनुदिश हो जाए। ज्यों-ज्यों बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को बढ़ाया जाता है, जैसे जैसे तुम बाहर की चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को बढ़ाते हो त्यों त्यों अधिकाधिक डोमेन चुंबकीय क्षेत्र के अनुदिश संरेखित होने लगते हैं और लौह चुंबकत्व का मान बढ़ने लगता है। एक ऐसी स्थिति आती है कि संपूर्ण डोमेन चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में संरेखित हो जाता है। इस स्थिति में लौह चुंबकत्व का मान सर्वाधिक होता है। इसे लौह चुंबकत्व की संतृप्तावस्था कहते हैं। भैया एक भी आणविक चुंबक नहीं बचा जो खाली हो, सबके सब एक ही दिशा में हो गए। अब कहाँ से ले आओगे आणविक चुंबक, है ही बचे ही नहीं है। जितने अणु थे सबके सब संरेखित हो गए। तो इसको बोलते हैं संतृप्तावस्था। इसको बोलते हैं हम कि चुंबक का पदार्थ जो है वो संतृप्त हो गया। अब दूसरा क्या हो सकता है, दूसरा क्या हो सकता है, कह रहा निम्न दो क्रियाएँ हो सकती हैं। दूसरी क्रिया ये है, तो दूसरी क्रिया आपके सामने ये दी गई है, सी वाला पॉइंट समझिए, थोड़ा डिफिकल्ट भी है। डोमेन की परिसीमाएँ विस्थापित होने लगती हैं। डोमेन की परिसीमाएँ विस्थापित होने लगती, मतलब डोमेन जिन सीमाओं के अंदर है, ये देखो जहाँ डोमेन जिन सीमाओं के अंदर था वो सीमाएँ जो हैं विस्थापित होने लगती हैं। अभी तक क्या हुआ था, अभी डोमेन बदल रहा था। <clears throat> अभी तक क्या हुआ था, जो आणविक चुंबक थे वो अलाइन हो गए थे। अभी तक ये हुआ था कि आणविक चुंबक अपने आप को एक दिशा में व्यवस्थित कर लिए, ऐसा हुआ था। परंतु अब, अब आणविक चुंबक नहीं, पूरा का पूरा डोमेन की जो सीमाएँ हैं, जो बाउंड्री है, वो विस्थापित हो रही है। जिन डोमेनों का चुंबकीय आघूर्ण बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के समांतर होता है उन डोमेनों का आकार बढ़ने लगता है, और जिन डोमेनों का चुंबकीय आघूर्ण क्षेत्र से अन्य दिशा में होता है उन डोमेनों का आकार घटने लगता है। समझो क्या होता है, एक तरीके से आदेश आया बाहर से तो एक तरह के बच्चे जो हैं पूरे के पूरे एक साथ हो गए, और ये जैसे ये वाले हैं, जैसे ये वाले हैं और कुछ हिस्सा ये वाला है, तो कुछ ये वाले और ये वाले ये आपस में जुड़ करके अपनी डोमेन को विस्तृत कर लेते हैं, परिसीमा बढ़ा लेते हैं। ये बढ़ा लिए भाई साहब, ठीक है। जो नीचे वाले हैं या जो कम हैं, जो फील्ड के साथ नहीं है, वो कहीं और जाके एडजस्ट हो गए। तो कुल मिला के ये समझिए कि इन चारों में से जो एक ही फील्ड का सपोर्ट कर रहे थे, वो जा करके उन्होंने एक अलग कंट्री बना ली और उसकी अलग बाउंड्री सेट कर ली, और जो बाकी थे वो अन्यत्र जा करके कहीं छोटे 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 रूपों में बस गए। तो ये क्या है? ये मॉडल है। ऐसा हम मानते हैं कि ऐसा होता है, है ना। तो इस प्रकार से हम दो थ्योरी डेवलप की गई हैं कि डोमेन की परिसीमा विस्थापित होने लगती हैं। जिन डोमेनों का चुंबकीय आघूर्ण क्षेत्र के समानांतर होता है उन डोमेनों का आकार बढ़ने लगता है, और जिन डोमेनों का चुंबकीय आघूर्ण क्षेत्र से अन्य दिशा में होता है उनका आकार घटने लगता है। तो ये हुई इसकी कंप्लीट थ्योरी, अनुचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय और लौह चुंबकीय पदार्थों की व्यवस्था किस प्रकार से चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर इनमें चुंबकत्व आता है, क्यों आता है और किस वजह से आता है।